तो दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ 2020 में आई movie the devil all the time का। इसकी आईएमडीबी रेटिंग है 7.1 आउट ऑफ 10, जो कि काफ़ी सही है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लिखे लाल कलर से सब्सक्राइब को दबाकर ग्रे कर दें। इससे आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आने वाली सारी वीडियोस देख पाएंगे। तो मूवी की शुरुआत होती है वर्ल्ड वॉर टू से, जहां पर हम विलर्ड रसल नाम के आदमी को देखते हैं। वहां पर उसका दोस्त मिलर जोन्स क्रॉस पर लटका हुआ मिलता है, जो कि जापानीज सोल्जर ने ऐसा किया होता है। उसकी हालत बद से बदतर हो चुकी होती है, वो काफ़ी ज़्यादा दर्द में होता है। तो विलर्ड उसे गोली मार देता है ताकि वो और आगे सफ़र ना करे। वॉर ख़त्म होने के बाद विलर्ड जब अपने घर वापसी कर रहा होता है तो वो एक बार में रुकता है, जहाँ पर उसे चार्लोट नाम की एक लड़की मिलती है जो कि उसे पसंद आ जाती है। विलर्ड उससे पहले एक आदमी से टकराता है जिसका नाम कार्ल होता है और उसे भी एक सैंडी नाम की लड़की मिल जाती है। फिर विलर्ड अपने घर पर आ जाता है, जहां पर वो अंकल इजिकेल से मिलता है और उन्हें गिफ्ट के तौर पर एक गन देता है। फिर वो मॉम को बताता है कि उसे एक लड़की से प्यार हो गया है, लेकिन उसे उसका नाम नहीं पता होता। उसकी मॉम कहती है कि उन्होंने एक लड़की देख रखी है जिससे कल चर्च में मिलाएंगी। तो अगले दिन वो लोग चर्च जाते हैं जहां पर हेलेन मिलती है। फिर वहीं पर एक लड़का होता है जिसका नाम रॉय होता है। उसको गॉड में काफी विश्वास होता है और जिसके चक्कर में वो खूब सारी मकड़ियां मुंह में डाल देता है ये दिखाने के लिए कि उसे कुछ नहीं होगा। तो हेलेन उसी से इम्प्रेस हो जाती है और शादी कर लेती है और विलर्ड चार्लोट से शादी कर लेता है, जिनसे एक बच्चा होता है जिसका नाम वो एरविन रखते हैं। अब विलर्ड का भी गॉड पर बिलीफ बढ़ जाता है तो वो अपने घर के पीछे खुद का एक छोटा सा चर्च बना लेता है जिसमें कि वो हमेशा प्रे करता है। हेलन और रॉय कहीं बाहर घूमने जा रहे होते हैं तो वो अपनी बच्ची लैनोरा को विलर्ड की मॉम के पास छोड़ जाते हैं, बट उसे नहीं पता होता कि वो अपनी बच्ची को दोबारा कभी नहीं देख पाएगी। ऐसा क्यों, ये आगे मूवी में पता चलेगा। अब एरविन बड़ा हो चुका होता है तो विलर्ड उसे भी उस छोटे चर्च पर प्रे करने के लिए ले जाया करता है। फिर हमें पता चलता है कि चार्लोट को कैंसर होता है। विलर्ड सोचता है कि अगर गॉड से पूरे मन से प्रे करेंगे तो वो उसे ठीक कर देंगे। वो चार्लोट को बचाने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाता है। उसे लगता है कि वो अगर किसी का सेक्रीफाइस करेगा तो वो बच जाएगी। तो वो एरविन के डॉग को ही मारकर क्रॉस पर टांग देता है, बट फिर भी चार्लोट मर जाती है। एरविन बहुत रो रहा होता है। वो चाहता है कि उसके डॉग को भी अच्छे से दफनाया जाए, तो वो क्रॉस के पास जाता है। वहाँ पर विलर्ड होता है जो कि मर चुका होता है। चार्लोट के जाने के गम में उसने सुसाइड कर लिया होता है। फिर वहाँ पर ली नाम का पुलिस वाला आता है जो कि एरविन से मिलता है। अब मैं यहाँ पे इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये सारे कैरेक्टर्स एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। अब सीन सात साल पहले शिफ्ट होता है, जहाँ पर हेलन, रॉय और उसकी बच्ची लेनोरा साथ रह रहे होते हैं। जो रॉय ने चर्च में अपने मुंह में स्पाइडर्स डाले थे उसके काटने की वजह से उसे इन्फेक्शन हो गया था, जिसकी वजह से वो एक रूम में ही बंद रहकर बड़बड़ाता रहता था। फिर वो एक दिन बाहर आता है और कहीं जाने को बोलता है। तो जो सीन हमें दिखाया गया था जो हेलन लेनोरा को छोड़ जाती है वो यही होता है।
रॉय हेलन को जंगल में ले जाता है, उसे स्क्रू ड्राइवर से मार देता है। उसको ये लगता है कि गॉड ने उसे कोई स्पेशल पावर्स दी हैं और वो मरे हुए को जिंदा कर सकता है, बट उसके ऐसा करने से होता नहीं। फिर उसे समझ नहीं आता कि वो क्या करे। उसे लेनोरा का ख्याल आता है तो वो लिफ्ट लेके उसके पास जाने लगता है। लिफ्ट देने वाले होते हैं कार्ल और सैंडी। कार्ल फोटोग्राफर होता है और सैंडी उसकी मॉडल। वो सब कहीं पर रुकते हैं और कार्ल रॉय से कहता है कि तुम्हें मेरी वाइफ के साथ इंटीमेट होना है और मैं फोटो क्लिक करूंगा, पर रॉय ऐसा करने से मना कर देता है तो कार्ल उसे गोली मार देता है। दरअसल कार्ल करता ही यही है, वो लोगों को लिफ्ट देता है और फिर उनको कहीं ले जाकर सैंडी के साथ इंटीमेट होने को कहता है। फिर फोटोज खींचने के बाद उन्हें मार डालता है। फिर हम देखते हैं कि एरविन अपने ग्रैंड मदर के घर आ जाता है क्योंकि उसके मॉम डैड मर चुके होते हैं तो वो अनाथ हो चुका होता है। वहाँ पे वो अपनी स्टेप सिस्टर लेनोरा से भी मिलता है। अब मूवी 1965 में शिफ्ट होती है जहां एरविन और लेनोरा बड़े हो चुके होते हैं। एरविन का बर्थडे होता है तो इजकेल उसे वही गन गिफ्ट में देता है जो उसके डैड ने इजकेल को दी थी। लेनोरा को स्कूल में कुछ लड़के हमेशा टीज करते रहते थे तो कुछ टाइम बाद एरविन उनको मार मार के अच्छे से सुधार देता है। उस टाइम वो अपने पिता को याद करता है। वो एरविन को यही समझाते थे कि मौका देखकर ही हमला करना चाहिए। लेनोरा वहाँ के नए प्रीचर प्रिटसन से अट्रैक्ट होने लगती है। वो उसे कार में लेकर जंगल जाता है और प्रेयर के नाम पर उसका रेप करता है। फिर हम सैंडी को देखते हैं जो कि अब कार्ल से तंग आ चुकी होती है और वो अब ये सब नहीं करना चाहती। तब वहाँ उसका भाई आता है जो कि वही पुलिस वाला ली होता है। उसे अपने बहन के काम के बारे में कुछ भी नहीं पता होता, बट उसको वहीं पर एक फोटो मिल जाती है, पर फिर भी उसे ज्यादा कुछ समझ नहीं आता। फिर हम देखते हैं कि लेनोरा प्रेग्नेंट होती है। वो प्रिटसन को बताती है पर वो उसे अपनाने से मना करता है और बोलता है कि अगर सब लोगों को पता चलेगा तो क्या सोचेंगे। तब लेनोरा सुसाइड करने का सोचती है, बट लास्ट टाइम पे उसे लगता है कि वो गलत कर रही है, पर तभी उसका बैलेंस बिगड़ जाता है और वो मर जाती है। एरविन को पता चलता है कि लेनोरा प्रेग्नेंट थी तो उसे प्रेटसन पर शक होता है। वो उस पर नजर रखता है तो पता चलता है कि वो और भी लड़कियों के साथ ऐसा कर रहा था। तब वो वही गन लेकर चढ़ जाता है और उसको मार डालता है और वहां से भाग जाता है। फिर हम देखते हैं कि कार्ल और सैंडी को एरविन मिल जाता है। सैंडी मना करती है पर कार्ल उसे लिफ्ट दे देता है ताकि वो अपना काम कर सके। कुछ दूर चलने के बाद एरविन कार्ल की गन देख लेता है और जब वो गाड़ी से वही सब करने के लिए उतरता है तो एरविन सेल्फ डिफेंस में कार्ल को मार देता है। वो सैंडी को नहीं मारना चाहता था पर सेल्फ डिफेंस में उसे भी मार देता है। वो अपने पुराने घर जाता है जहाँ पर वो बचपन में रहता था और घर के पीछे उस क्रॉस के पास जाता है। वहीं ली को पता चलता है कि एरविन ही वही इंसान है जिसने उसकी बहन को मारा है, तो वो उसका पीछा करते करते वहां पर पहुंच जाता है। उन दोनों के शूटआउट में ली को गोली लग जाती है और उसके मरने से पहले एरविन उसकी बहन की फोटो दिखाता है जिसमें कि रॉय की डेड बॉडी होती है और वो फोटो वहीं रखकर चला जाता है। रोड पर आकर वो फिर से लिफ्ट लेता है। एरविन इतना ज्यादा थका होता है कि उसे बहुत ज्यादा नींद आ रही होती है।
वो अपने फ्यूचर के बारे में सोचने लगता है कि वो क्या बनेगा, एक सोल्जर या फिर शादी करके कहीं सेटल हो जाएगा। यही सब सोचते सोचते वो सो जाता है और मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, मुझे तो इस मूवी से यही समझ आया कि हमें कभी भी किसी भी चीज़ को लेकर अंधा नहीं होना चाहिए, नहीं तो हम उसके लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं और अच्छा करने के बजाय बुरा कर जाते हैं। ये मूवी एक नॉवेल पर बेस्ड है जिसका नाम the devil all the time है। इस फिल्म में एक नैरेटर भी है जो कि हमें इस मूवी से बांधे रखता है और देखा जाए तो सबने अपने कैरेक्टर को काफ़ी बखूबी से निभाया है। एरविन ने भले ही लोगों को मारा लेकिन वो बुरा इंसान नहीं था। उसने जो भी किया बस अपनी फैमिली के लिए किया और उसने किसी अच्छे इंसान को नहीं बुरे इंसानों को ही मारा। तो ये था explanation the devil all the time का। आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताएं और मुझे अगली कौन सी मूवी एक्सप्लेन करनी चाहिए ये भी आप बता सकते हैं। और आने वाली वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को SUBSECRIBE करें और बेल आइकन दबा दें जिससे कि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय और नमस्ते।